अगर आपको भी चोकलेट खाना बहुत पसंद है और डरते हैं कि बाहर के चोकलेट्स पता नहीं कैसी होंगी, कुई खराबी ना कर जाए और के बारना चोकलेट्स इतनी पुरानी होते हैं, उपर से पैकिंग तो अच्छी रहती हैं, पुरानी हो चुकी होती हैं कि अंदर उ चोकलेट्स देखी हैं, जो बच्चे खाने के लिए खोलते हैं, जैसे ही तोड़ते हैं, उनके अंदर कुछ होल्स जैसे बने रहते हैं, उनके अंदर कीड़े होते हैं, तो अगर आपके साथ भी कुछ ऐसा हो रहा है, डर रहे हैं आप चोकलेट्स खाने से, तो क्यों मार् रार की चॉकले चिए उपाजय को चाहिए और भी चॉकलेट मॉल्स चॉकले बताब सक्षब को साकैंme छम्ट आपको पसंद वीश च Applause को चाहई तो आज मैं आपके लिए घर पे चॉकलेट बनाने की बहुत ही चैप लेकर आए हूं तीन अलग लग तरीके के चोकलेट में बनाओंगी बहुत आसानी से सिर्फ आपको चाहिए compound chocolate मतलब बेकरी में आपको आसानी से बड़ी बार मिल जाती है chocolate की उसे melt करते रहना है और जो भी आपको पसंदे वह चोकलेट में डालिए घर पे कुछ से चोकलेट बना लीजिए अच्छे ये वीडियो को आगे बढ़ाते हैं घर पे कुछ से चोकलेट बनाने के लिए जो भी nuts आपको पसंदो का जो किश्मिश बादाम जो पसंदो वो आप ले लीजिए जैसे कि मैंने almonds लिये हैं और मैंने coconut powder लिया है तो ये खजूर तयार करके मैंने रख लिये हैं यहाँ पर मैं खजूर के अंदर भरने वाली हूँ गुलकन ये है रोज गुलकन जिससे मैंने खुद घर पे तयार किया है और इस गुलकन के इतने फादे है ना जो मीठा खाने के ग्रेविंग होती है वो भी जाएगी और खाने के बाद खाना बहुत अशी तरह से डाइजेस्ट करता है हमारा खाना हाज़म होने में बहुत जारा हेलपफुल होता है सारे खजूर के अंदर मैंने गुलकन भरके एकसाइड करके रख दिया है फ्रिज में दूसरी तरफ मैं आलमंड ले रही हूँ इसे बारी काट करके ड्राइ रोस्ट करूंगी अब यहाँ पर आप अपने फेवरेट नट्स ले सकते हैं आप चाहे तो पिस्ता, काजू, अखरोट कुछ भी ले सकते हैं जो आपके बच्चों को पसंद हो वही ले सकते हैं इससे जब हम ड्राइ रोस्ट करेंगे ना तो इससे चॉकलेट का टेस्ट बढ़ेगा चॉकलेट लंबे समय तक खराब नहीं होगी और चॉकलेट में क्रंचिनस आएगी जिससे टेस्ट बहुत ज़ादा बढ़ जाता है यहाँ पर मैंने डेसिकेटेड कोकोनट लिया है 100 ग्राम उसके लिए मैं अलग चॉकलेट बना रही हूँ और यह पूरी तरह से कोकोनट वाली चॉकलेट रहेगी और खजिर वाली चॉकलेट की तेयारी तो हमने करके रख ली मतलब तीन डिफरेंट तरीके से अब यहाँ पर आप खुद अपने आईडियास को थोड़ा सा चेर्स होती है और दूसरी तरफ जो भी चीज हम इसमें मिला रहे होंगे जाईर सी बाते मन पसंद चीज इमिलाए होंगे जो स्वाद में चारचान लगा ही देगी तो यहांपर डैसिकेटेट कोकोनट में मैं मिठाईमेत मिला रही हूं और उतना ही मिलाना है जितने में हम इसे bind कर सके मतलब ये बिखरे नहीं और ये इकठा सा हो जाए जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं आप जैसी शेप देंगे उसी शेप में आ जाएगा वो लड़ू की तरह बना लीजे आप बार की शेप देना चाहते है तो वो बना लीजे चोड़ी-चोड़ी क्यूब्स ज़से होते हैं जो उनहें चखने वाले होते हैं गर्भाव से कहते हैं कि पहला सा तक हly हदुअ कना चौकलی बना प्रिख में ज़ेसे क्या और चॉकलेट बनाते वार बिखकण भग चाईट में चोकलेर तेंट चोड़ीन है है एक डाक चॉकलेट है एक यहाँ पर मिल्क चॉकलेट है और एक है वाइट चॉकलेट यहाँ पर भी आप अपनी मन पसंद चॉकलेट ले सकते हैं मिल पास तीनों थी तो मैं तीनों ले रही हूं बन डाक चॉकलेट और मिल्क चॉकलेट को एक साथ मिलाऊंगी और वाइट को मैं अलग coconut बार्ज जो बनाऊंगी उसके लिए लोगी क्योंकि coconut white होती है तो थोड़ा सा अलग देखने पर पता चल जाएगा कि coconut chocolate है अब इस chocolate को हमें melt करना है तो अगर आप भी white chocolate बनाने वाले हैं तो पहले white chocolate का काम कर लें क्योंकि अगर आप पहले dark chocolate बना लेंगे उसके बाद white chocolate बनाएंगे तो color change हो जाएगा अब यहाँ पर मैं chocolate को double baller तरीके से पिगला रही हूँ microwave अगर आपके पास है तो आप 30-30 seconds करके chocolate को पिगला सकते हैं मतलब 2-3 बार में यह पिगल जाएगी तो मेरी microwave खराब थी तो मैं इसे double baller तरीके से ही पिगला चुकी हूँ यहाँ पर chocolate जब गरम होगी तब उसमें यह कोई भी chocolate बनाते हैं उसमें तुरंस नहीं डालना है अगर आप ड्राइफ्रूट जाल का बना रहे हैं यहाँ पिगली चुकी से जब इसका temperature हलका सा कम हो जाएगा ना पिगली चुकलेट का तब आप इसे बनाना शुरू करें ज कि बाद में यह easily निकल सकते हैं कि कितनी आसानी से चुकलेट तैयार हो चुके हैं बिलकुल भी मुश्किल नहीं था बस चुकलेट पिगलाने तक की देर है अब जब यह गीला रहना उसी वक्त इसके ओपर डाल दीजे nuts या फिर जो आपको पसंदो आप attractive colorful sugar balls भी डाल सकती ह या फिर आप टूटी फूटी बगरा डालता है जो आपको पसंदो और इसे रख दीजे फ्रिज में दो से तीन मिनट के लिए ताकि यह जल्दी से सेट हो जाए यहाँ पर white chocolate pigli वाली बच गई थी तो मैं जो पान flavor बना रही हूँ ना खजूर के अंदर जो मैंने गुलकन मोल्ड नहीं थी तो मैं यही पान flavor वाली खजूर इसमें डाल दे रही हूँ ताकि white chocolate जो है वो waste ना हो तो इसी तरह आप भी कुछ भी इसमें डाल करके बना सकते हैं तूटी फूटी डाल करके बना सकते हैं या फिर आप peanut बगरा भी डाल सकते हैं उससे भी काफी अच्छा टेस्ट आता है यहाँ पर मैंने दो मिनट के लिए इसे बस फ्रीज में रखा तक यह सेट हो जाए और साइड्स के जो एक्स्ट्रा अगर चोकलेट निकल गया ना तो उसे अप कट कर दीजे तोड दीजे फिर मैंने यहाँ पर पिगला लिए dark chocolate और milk chocolate दोनों को एक साथ मिल नहीं था और चोकलेट बनकर के तयार हो ही जाएगी वहले हम सारे एक साथ डाल दी या फिर एक एक डाले तो इस तरह से टाइम थोड़ा सा पच्छ जाता है सारी खजूर को मैंने इसमें डाला और इसे भी foil में रखा और दो मिनट के लिए मैंने फ्रीज में रख दिया और फिर आप देख सकते हैं कितनी सारी चोकलेट बनकर के तयार होगी है यह जो तयार चोकलेट से ना इन्हें आप कितने भी लंबे समय तक रखिए खराब होने वाली बिल्कुल भी नहीं है मेरे पास चोकलेट मोल्ट है तो मैंने कुछ चोकलेट बच गई थी जैसे पिगली कवर कर दिया है बॉक्स में पैक कर दिया है दिवाली के टाइब में मैंने यही चोकलेट अपने फ्रेंज को गिफ्ट भी की थी और उन्होंने दुबारा दुबारा से मांग करके मुझसे चोकलेट खाई थी जो गुलकन चोकलेट थी ना उसके ओपर मैंने रोस पेटल्स भी लगा दिये बस थोड़ा सा अच्छा लगेगा इसलिए आपको दिखाना था इसलिए और यहां पर यह देखिए यह है कोकोनट बार्स कितनी प्यारी लग़ी है देखने में और टेस्ट तो अमेजिंग है बहुत अच्छा टेस्ट है मैं आपको कट करके दिखाती हुई एक छोटी सी मैंने यहां पर कोकोनट बार्स बनाई हुई है यहां पर बीच से कट कर दिया और आप अंदर देख सकते हैं कोकोनट भरी और टेस्ट बहुत बहुत अच्छा टेस्ट है आपको और आपके बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है यह है पान फ्लेवर करेगा और बहुत सारे धाइब भी पहुँचाएगा और यह नेट्स वाले चॉकलेट जो मैंने मूल में डाल करके बनाया था उसे भी कट करके दिखाते हुए इस में मैंने बहुत सारे नेट्स डाल दीया थे क्यूंकि मेरे बच्चों को चॉक्लेट बहुत पसंद रहे औ तो आप इसे इस तरह से रैप करके रख सकते हैं ये सारे पेपर्स आपको आसानी से बेकरी में मिल जाएंगे चॉकलेट रैपर वो लोग है तो आपको ये रैपर्स मिल जाएंगे तो आप चाहे तो पैक करके रख लेगे फिर यूहीं सुखी साफ शीशी में डाल करके रखें, इस तरह से पैक करके आप किसी को गिफ्ट करें, ट्रैवल करते समय हैं, जब हम कहीं पर जा रहे होते गुमने, तब भी मीठा काने का मनक सर करता है, तो उस समय के लिए भी आप चॉकलेट्स बना करके रख सकते हैं, उम आप के बच्चे या आप चॉकलेट खाना पसंद करते हैं, तो इनके नुकसान कम और फायदे जादा आपको मिल सके, तो उमीद करते हूं कि आज की ये वीडियो आपको मीठी, अच्छी लगी होगी, अगर अच्छी लगी हो तो जाने से फ़ले इस वीडियो को एक लाइक करके शेर कर दीजिए अपनी सभी फ्रेंड्स और फैमली के साथ, जिनके चुड़ी चुड़ी बच्चे हैं, ताकि वो भी अपने बच्चो को इसी तार घर पे उनके टेस्ट के साब के चोकलेट बना करके दे सके, चैनल पर आप पहली बढ़ा हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दीजिए बेल आइकन के साथ, क्योंकि मैं इस तरह की वीडियो लेकर के आती रहती हूँ, मैं मिलूंगी आपसे अपने अगली इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक अपना हयाल रोके, बाबाई